मंत्र की ध्वनी महत्तव्पूर्ण मनत्र की ध्वनी महत्तो पूर्ण है, ना को मंत्र का अर्थ केवल आपके मानसिक स्थर पर मौझूद है इंसानी मन को छोड़ कर ब्रहमांड में कहीं भी कोई अर्थ नहीं है पर ध्वनी है क्योंकि ध्वनी एक गूंज या एक कमपन है और आज आधनिक विज्ञान इस बारे में बात कर रहा है कि कोई पदार्थ नहीं है अर्चीज एक गूंज है यानि बस उर्जा कमपित हो रही है और ध्वनी ब्रहमांड का एक सच है अर्थ एक मानसिक रचना है क्योंकि श्रिष्टी को ध्वनियों की एक जटल मेल के रूप में देखा जाता है और कुछ ध्वनिया चाबी की तरह हैं मान लीजिए कि अगर आप एक कमरे में बंध हैं और मैं आपको एक चाबी देता हूँ आजादी की चाबी पर आपने चाबी को देखा और आपके पास चाबी की कोई समझ ही नहीं है तो आप क्या करेंगे आप उसे अपने कान में डालेंगे आप उसे दिवार पर चलाएंगे लेकिन इससे कुछ नहीं होगा सिरफ अगर आप उसे एक खास छेद में डालते हैं और घुमाते हैं तो वो आपके लिए दुनिया खोल देती है तो कोई मंत्र भी आपकी ध्वनी की वज़ा से महत्वून है अर्थ की वज़ा से नहीं अर्थ एक मानसिक और समाजिक रचना है अर्थ वास्तों में अर्थ हीन है ध्वनी मजूद है यह एक विज्ञान है जिसमें हम ध्वनी के इस्तमाल से अपने अंदर और आसपास एक तरह का महौल बनाते हैं अर्थ तो बस आप खुद घड़ते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी आज की जानकारी उमीद करते हैं आ नेवार